नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar. मैं हूं करिश्मा सिंह। बिहार में कोरोना की स्थिति बद से बदतर हो गई है। कल की बात करें तो कल इकसठ सौ नए मरीज संक्रमित मिले हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि 24 घंटे में 24 मरीजों की मौत हो गई, यानी कि एक घंटे में एक मरीजों की मौत हो रही है, जिससे बिहार की हालत बद से बदतर हो गई है। इसके साथ ही आपको बता दें कि अस्पतालों में भी ऑक्सीजन की कमी हो गई है। ऑक्सीजन की कमी को देखते हुए सरकार ने आज हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। आज शाम चार बजे सरकार ने हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। सचिवालय सभागार में यह हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। इसके साथ ही आपको बता दें कि कल राज्यपाल फागू चौहान की अध्यक्षता में सर्वदलीय बैठक बुलाई गई थी, लेकिन बैठक से पहले कोरोना ने अपने कोरोना का हालात बेकाबू हो गया, जिससे पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। वहीं आपको बता दें कि राज्य सरकार के अनुसार जारी आंकड़े के मुताबिक 24 घंटे में 24 लोगों की मौत हो रही है, जिससे बांस घाट में शवों को जलाने के लिए परिजनों को इंतजार करना पड़ रहा है। इसके जिसके बाद डीएम patna के डीएम चंद्रशेखर कुमार ने एक बड़ा निर्णय लिया है। उन्होंने तीन अतिरिक्त शवदाह गृह चालू करने का आदेश जारी किया है। इसके साथ ही आपको बता दें कि पटना के जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह ने राजधानी पटना में तीन अतिरिक्त शवदाह गृह चालू करने का आदेश जारी किया है। शव का अंतिम संस्कार करने में मृतक के परिजनों को जो परेशानी हो रही थी, उसे देखते हुए डीएम ने यह बड़ा आदेश जारी कर दिया है। गौरतलब है, पटना के खाजेकलां घाट विद्युत शवदाह गृह दो माह से बंद है। इसे कुछ माह पहले चालू कराया गया था। यहाँ भी संक्रमितों का शव जलाया जलाना है। खराब रहने के कारण यहाँ शव नहीं जलाए जा रहे थे, इसलिए डीएम ने इसे चालू करने का आदेश जारी कर दिया है। हाल में ही मीडिया के खबरों के सामने आई थी कि बांसघाट में शवों का अंतिम संस्कार करने में लोगों को काफ़ी दिक्कतें हो रही है, उन्हें इंतजार करना पड़ रहा है। मीडिया में खबर सामने आने के बाद पटना के जिला अधिकारी चंद्रशेखर सिंह ने खुद शवदाह गृह जाकर निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने पाया कि पटना के बांस घाट को छोड़कर बाकी सभी घाटों पर विद्युत शवदाह गृह खराब पड़े हुए थे। ऐसे में उन्होंने नगर निगम आयुक्त को पत्र लिखकर उन्हें जल्दी ठीक करने की बात कही है। जिन घाटों पर व्यवस्था दुरुस्त करने का आग्रह किया गया है, उसमें गुलामी घाट, पटना सिटी खाजेकलां घाट शामिल है। आपको बता दें कि पटना नगर निगम में संक्रमितों के शवों को जलाने के लिए अलग से टीम की तैनाती की गई है। पटना में तीन विद्युत शवदाह गृहों में कोरोना संक्रमितों के शवों को जलाने की व्यवस्था की गई है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पिछले दिनों पटना के बांसघाट विद्युत शवदाह गृह में बीते दिनों बयालीस घंटे के अंदर तिरालीस शवों का दाह संस्कार किया गया। रविवार की रात 12 बजे से सोमवार की रात 12 बजे तक चौबीस शव जलाए गए।
सोमवार की रात से मंगलवार की शाम तक उन्नीस सौ जलाए जा चुके थे, जबकि दस सौ इसके बाद भी जलाए गए। दाह संस्कार के लिए आठ घंटे तक का इंतजार करना पड़ा। बिहार में इन दिनों कोरोना की स्थिति बद से बदतर हो गई है। कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या काफ़ी बढ़ गई है। ताज़ा आंकड़े आंकड़े की बात करें तो इकतालीस इकसठ सौ तैंतीस नए कोरोना मरीजों की पहचान की गई है, जिसमें से उनतीस हजार से ज़्यादा एक्टिव केस है। आपको बता दें कि बिहार में कोरोना की स्थिति बद से बदतर हो गई है। पिछले दिनों की बात करें तो इकसठ सौ तैंतीस नए मरीज सामने मिले आए हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि 24 घंटे में 24 मरीजों की मौत हो गई है, जिसके कारण बांस घाट सभी घाटों पर शवों को जलाने में दिक्कत हो रही है। इसको देखते हुए पटना के डीएम ने विद्युत शव गृहों को चालू करने का आदेश जारी किया है। कुछ दिन पहले पटना के डीएम बाढ़ बांस घाट जाकर वहां के शवदाह गृहों का निरीक्षण किया था, जिसमें कई विद्युत शवदाह खराब मिले थे। अब उन्होंने पटनागर आयुक्त को पत्र लिखकर उन्हें ठीक करने का भी आदेश दिया था। ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे Live Bihar. धन्यवाद। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्द ही सब्सक्राइब कर ले और Facebook पर लाइक करना ना भूलें।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।